अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बहुत ही मेहरबान, नहायत रहम वाला है। आज हम आपके लिए singhare ki salad की रेसिपी लेके आए हैं। मौसम सिंघाड़े का है तो इसे हमें तरह तरह से यूज़ करना चाहिए। singhare ki salad बनाएंगे, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, बहुत ही अच्छी सी हम चटपटी सी सलाद बनाने वाले हैं। तो आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है। 500 ग्राम हमने यहाँ पे सिंघाड़े को छील के साफ़ करके धुल के ले लिया है और इसमें हम शामिल करने वाले हैं फ्रिज का पानी। यहाँ पे ठंडा पानी हमने डाला है और अभी हम इसमें बर्फ़ भी शामिल करेंगे ताकि हमारी सलाद बहुत ही क्रंची सी बने। 10 मिनट के लिए हम इसे ठंडे और बर्फ़ के पानी में छोड़ देंगे और उसके बाद हम इधर एक खीरा लेंगे। खीरे को भी छील लेना है और धुलकर उसे साफ़ करके ले लेना है। उसके बाद देखिए इस तरीके से हम बीच में पूरा कट लगाएंगे और दूसरी तरफ भी हम बीच में पूरा कट लगा रहे हैं, यानी हमने एक खीरे के 4 हिस्से कर लिए हैं और उसको देखिए इस तरीके से कट कर रहे हैं। इस तरीके से हम पूरा कट कर लेंगे और सिंघाड़े को भी देखिए इस तरीके से स्लाइस कर लेंगे। सभी सिंघाड़ों की हम स्लाइस अच्छे से बना लेंगे। उसके बाद हम चलते हैं गैस की तरफ और इसके लिए हम कुछ मसाले तैयार करते हैं जिससे कि हमारी सलाद में बहुत ही टेस्ट आ जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे हमने एक पैन बहुत ही हल्की आंच पे गर्म होने के लिए रख दिया है और उसमें 1 टेबल स्पून हमने मूंगफली का दाना डाला है और उसे हल्के हल्के से हम रोस्ट करेंगे ताकि उस थोड़ा सा सोंधी भी हो जाए और उसके छिलके भी आसानी से निकल जाएं। बस इतनी देर तक हमें रोस्ट करना है। देखिए अच्छे से रोस्ट हो गई है, छिलके भी आसानी से निकलने लगे हैं। तो हम इसे निकाल लेते हैं, साइड में रखते हैं, ठंडा होने देते हैं। और उसी पैन में हमने डाला है आधा चम्मच ज़ीरा और देखिए हमने यहाँ पे 3 लाल मिर्च ली है और उसके बीज को बिल्कुल निकाल दिया है और इसके साथ हम इसको भी रोस्ट कर रहे हैं। बस थोड़ा सा हमने रोस्ट करना है, उसके बाद आंच को बंद कर देना है ताकि वो पैन की गर्मी में अच्छे से ठंडा हो और काफ़ी क्रिस्पी सा हो जाए और पिस भी जाए आसानी से। इसी में हम छोड़ के ठंडा कर रहे हैं। ठंडा होने के बाद हम इसे पीसेंगे। तो अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक बाउल हमने लिया है और उसमें अपने सिंघाड़े और जो हमने खीरा कट किया था उसको शामिल कर रहे हैं। और देखिए अब इसको हम पीस लेते हैं। मूंगफली का दाना है, अरे जो हमने ज़ीरा और मिर्च को रोस्ट किया था। और अब इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा नमक और इसमें हम बहुत ज़रा सी देखिए शक्कर डाल रहे हैं। छोटे चम्मच से एक चौथाई चाय का चम्मच हमने शक्कर डाली है और इसे पीस के हमने देखिए अच्छा सा तैयार कर लिया है। फटाफट से आप अपनी सलाद बना लेते हैं। यहाँ पे हमने थोड़ा सा पुदीना, बहुत ज़रा सा 5-6 पत्ती पुदीना और थोड़ी सी सब्ज़ धनिया ली है। इसको भी हम इसमें बारीक बारीक कट कर लेंगे। फटाफट से कट करने के बाद हम इसमें अपने मसाले मिलाएंगे। देखिए थोड़ा थोड़ा सा मिला के हम इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे।
जितना ये हमने पीसा है मिक्सचर हमको पूरा मिला देना है, इसी के हिसाब से हमने पीसा है। देखिए हमने पूरा मिला के अच्छे से मिक्स कर लिया है और बहुत ही झटपट से हमारी सलाद बनके तैयार हो चुकी है। तो आइए हम इसे सर्व करते हैं। वीडियो को लाइक कर दिया करें, आप लोग लाइक करना बिल्कुल भूल जाते हैं। तो चलिए फटाफट से इसे सर्व करते हैं और इसमें निचोड़ेंगे अपने ज़रूरत के हिसाब से लेमू और इसे हम सर्व कर देंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट करके अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें कि आपने बनाया था तो कैसा बना या आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। आपका कमेंट करना हमें बहुत ही अच्छा लगता है। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके शुक्रिया का मौका ज़रूर दें। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आप लोगों के रिज़्क में उम्र बरकत अता फ़रमाए, आप लोगों की ज़िंदगियों में सुकून और मोहब्बत अता फ़रमाए। शबीना को भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।